गुरूजी मंगलदाज जी महराज की, मंगल धाम की संद्रम प्रेवी सुंदर्शाट जिवक्त महावाब परंप जो गुरुजी महराज के मुखारविक से सिर्मुखवानी की चलचा प्रारंग होने जा रही है इसलिए आप सरी सुन्दर साथ मंदिर के इर्द इर्द जो भूम रहे हों आप सरी से निगदर करूंगा पंडाल पर पदारने की करपा करें हर्द दोत Alabama रहे हों हर्द आप से खर्द आप संद एltंद हुआ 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 है नवनीर दाभा तीतां बनादर दिन्ब ठला धरोषा ओरिंदु सुन्दर मखा दर्विंद नेत्रां कृष्यनात्परंकिमपितक्वम्हं नजानी रजेप्रसिप्वं नभरीक चौरं बोपांग नानां चद्पूल चौरं अनिक जल्मार जित पाप चौरं चौरं अन्यम्हं सबतां नभरीक सब्सक्राइब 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 सुग झारब की मध्रीक सब्सक्राइब कि वो है सब्सक्राइब से फिर आगर करोंगा जन्दी से जन्दी मंच पर पदाने कि क्रपा करें उससे पहले इक संदर वानी गायन का आनंद लेदिए चालू साथ केमरा चालू साथ स्री प्राणनाथ निजमूंग पति स्री मेराज सुना स्री तेज कुमरिशामा जुगल को बल परकर प्रनाथ मेरे सत्गुर्मंगल दास है साथ सुन्दर दास आशिश अपना दीजिए ओवे पूरन का आशिश अपना दीजिए ओवे पूरन का स्री सत्गुरू महराज की जैए मांगत हो मेरे दुल्हा दुल्हा मन कर करम बचन मांगत हो मेरे दुल्हा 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 मन कर करम बचन मांगत हो मेरे दुल्हा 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 मन कर करम बचन मेरे बैनी तुमा मेरे बैनी तुमारी साहिबी तुम अपनी राखो मेरे बैनी तुमारी साहिबी तुम अपनी राखो इसक दिजे मोहे आपनों इसक दिए मुहें आपनों मैं पासों करूँ इलाग मागत हो मेरे दुल्वा दुल्वा मन पर करम बचन आग मागत हो मेरे दुल्वा दुल्वा मन पर करम बचन हो मेरे दुल्वा दुल्वा मन पर करूँ आपनों ना चाहूं मैं बुझ रखि ना चाहूं मैं बुझ रखि ना चाहूं किताब थुदार ना चाहूं मैं बुझ रखि ना चाहूं किताब थुदार इसक दिने वहे आपनों इसक दिने वहे आपनों वहे यारिसों दावावे मागत हो मेरे तुल्हा तुल्हा मन कर कर कुझ रखि ना चाहूं मागत हो मेरे तुल्हा तुल्हा मन कर कर कुझ रखि ना चाहूं मन कर कुझ रखि ना चाहूं मन कर का तुल्हा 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 तुम दुल्हा मैं दुल्ही और ने जानू बात तुम दुल्हा मैं दुल्ही और ने जानू बात इश्क सुपा से वाद करूं इश्क सुपा से वाद करूं सब हमको साक्षा माहत हो मेरे दुल्हा मन कर कर तुब बचन ओ दुल्हा मन कर कर तुब बचन ये जिन तुम तारी करो मैं अर्ज करो दुर्विन मागत हो मेरे दुल्हा दुल्हा बन कर करो पच्छं मागत हो मेरे दुल्हा दुल्हा बन कर करो पच्छं बन कर कर करो पच्छं बन कर कर करो पच्छं श्री प्राणनात प्यारी की श्री संदु महराज की श्री निजानंद स्वामी की गुरुजी मंगताजी महराज की मंगल धार्म की समस्त सुन्दर साथ की श्री निजान प्यारी की श्री निजानंद स्वामी की स्री प्राणनात प्यारी की महराणी बाईचु राज की अंपराजा चत्र साथ की श्री मंगतास महराज की स्री कृष्न प्रणामी धार्म की दिन उरे धान की सर्वा सुंदर साथ कीए केमरे जंपाए हम गएरे जारों जणान बस्ते धार प्राद सिर्वाडी सुंदर साथ जी मापाए महिले भाईयों ज्ञान चलचा ज्ञान पुष्ठी ज्ञान आन भुदी देखे ज्ञान का भी अनुभव हो न हर चीज का अनुभव होता है हमें सुख का अनुभव दुख का अनुभव समयोग का अनुभव वियोग का अनुभव जीने का अनुभव मरने का अनुभव हानी का अनुभव लाव का अनुभव देखे कई लोग अनुभव करते हैं और कई लोगों से अनुभव बोदारी नहीं है पर जामा भी जो करें उसका अनुभव तो लेना ही चाहिए कुछ न कुछ उसका अनुभव ले जैसे दुख का अनगव है कई यात्रा में अनगवक गयर बहुत डुख जिलना पड़ाúc लुद्धा नहीं नयीं रहने की सुभिदा नहीं है खाने की सुभिदा नहीं सोने की आ नहीं तो एक प्रकात से दुखान उभुदि में फिर कवे-कवे सरीर में कोई-कोई विवारी आ जाती है न तो दुखान उभुदि दुख का अनुभ वता है सरीर सह लेता है परन्तु कवे-कवे असाईया दुख वता है सरीर में पीड़ा चोट लगने से या कोई न कोई इस प्रकार की विपत्ति आमें से एक दुखान उभुदि दुख का अनुभव कव इस दुख से निकलें कव इस दुख को जेलें कैसे संघर्ज करें और कैसे भुप तो हो इससे इस प्रकार से दुखान उभुदि कर्ष्टत आई है अनुभव में सबसे गुरा अनुभव दुख का अनुभव होता है पर अनुभव होता है पर अनुभ जेल करके आए हैं जब बाके गरवास में रहता हमने जेला जनम लेने समय जेला माने भी जेला बच्चे में भी जेला बच्पन में जब तक बोशी में निकलती ए तो क्या दुख और आज बच्चा बोशी सकता कि हथा है पर सजारीक ने कनी शेड़ा करें यह सकता है तिर आप देखिए फिर तो जीवन भर कई ने कई सरीर में कश्टा आने से दुमान उभुति होते रहती है अनुभुति का है अनुभब तो देखिए दुमान उभुति सरीर कमशन है सरीर उसको समझता है शरीर उसको जीलता है शरीर उसको अंदर अनुभब कर लेता है पर दूसरा अनुभब है जिसको सुहान अनुभुति कहते हैं सुख का अनुभब सरीर से ज्यादा इंद्रियों को बता लगता है कि हमें सुख मिल रहा है जैसे आप देखिए न एक दम गर्मी में आप बैठे तो उस समय शरीर को एक प्रकार से गर्मी कान दो हो रहा है तब काल आप पंख्य के नीचे चले जाए यह नहीं गोलर लगे हो एसी लगे हो आइसा हो का निजा है लिए तो तब काल आपके शरीर की जो चमड़ी है न यह भी इंद्रिय है न उसको सुखान भुदिकान भुदा हाँ पंखा के नीचे आप बड़ा अच्छा लगा अब अब तब करनी जेल रहे थे सरीर दुख पा रहा था अब क्या है कि अराम है हवा चल रही है ऐसा होता है और सुखा अनुभक्त इंद्रियां कैसे करती है कि कभी-कभी भूखे हैं अब एक नम से बढ़िया भुजन आपको मिला श्वादिष्ट भुजन छीव करस्वान दोती होते हैं जीव करस्वात बिशता है फेन् भी पारणे लगता है चल फेट-को ओetty अलब प्राइश जब तक पेट करता है और अधी डालो यही इंग अधी डालो यहीं है पेट को भी एक खाया हुआ अनुभज़ थे पराइब तो तीन चार घंटे पास गटें करते हैं नहीं है खुशी से काम करते हैं गुंते हैं बाते करते हैं सब कुछ हम कर लित हैं पर पेट आधाई बढ़ा होगा एमान मुद्ध तो एक मन में असंतुष्टी बनी रहे घे आज पेट बरा नहीं कोई भी काम कर रहा है तो भी मन में का सुन तुष्टी बनी रहती तो पेट से ले चलिके जीवा को भी खाने की एक सुखानगोती ऐसे हमारे इंद्रिया है देखिए कांद रुपी इंद्रिया है उसको कुछ अच्छे-च्छे गाने अच्छे-च्छे डाइला की सुनने के अनुगती होती है तो कभी कभी हास्य द्रिश्य दिखाया जाता है हसने के लिए या कोई-kोई स्य वहरट बिलती है तो ऐसे हर इंद्रियों का अपना स्वाथ है अपना रस्व है और अपनी प्राफ्ती है उसे पाटर के इंद्रियत रिक्त्व हो जाते हैं पर देखिए कि एक मन इंद्रियों के पिछी बैठाओं को आए वो मन दुख का भी अनबब करता है जैसे आप देखिए कि सरेर दुख जेल रहा है तो मन भी जेलता है साथ साथ में और इंद्रियों में सुख मिल रहा है तो मर्दों भी सुख मिलता है कि मन का रोख नहीं है में मन अरूम है मन अद्रिश्य है पर रहल तो मानना पड़ता है कि मेरे में मन है मेरे पास मन है इसका अनुबब कैसे होता है कोई आपकी प्रसंसा करता है तो आप फुले में इसा बाते में आप इसान है यह कोई अच्छे इंसान है या अच्छे इंसान है यह सक्कल सुरत से बहुत सुदर हैं ऐसा एक उस समय उसका प्रदाब मन में चला जाता है हम्हारी भूपरसम सा कर रहा है तो मन एकदम से कुस्स अंदर से ही प्रसंद हो जाता है जबकि हमने मन को देखाков ही लगाया कभी किसी ने भजन गा लिया और लोगने का बहुत बढ़िया गाया आपने बजन गाय करके भजन गाय उठा तो शुरताओं ने आवाज करके अभी बढ़िया गाते हैं एकनम हम खुश हो गए त्रिप्ते मिली आनंद मिला बड़े दिलों के बाद ऐसे आवाज सुनने को कानों में आया ऐसा कट्लूब कहींगे तो एक खुशी अंदर ही अंदर रखती है अरे प्रमचन करता है कहीं निक्षी सेत्र में आप देखिए तो लोग प्रसमसा करते हैं उसका प्रभाव नहीं चला जाता है और प्रफुन्ला हो जाता है और कभी कभी कोई आपकी निंदा करें वहां लोग क्योंकि हमेंसा लोग क्रसमसा करेंगे कैसी बात ही नहीं है हमेशा लोग आपको उचवर उठाएंगे इस बात भी नीए कभी दहकेल मी देथे लिए ayudar नई लोग आजाता है है तो खीशिल को तैला किसीने आपको कुछ की अप्यां मेनं हो उसका आसर मान सखरादा है ऐसे यह इंद्रियों के साथ पिंद्धुण के शुड़ाओ के इसलिए इसलिए हल्चल को मन सुन लिता है और और एक हनुगम है इसको आनंदान गुद्धी कहा जाता है आनंदा की अनुभुति आनंद का अनुभव वह केवल शरेर और मन तक से नहीं रहता है वह नुभव आत्मा को भी पता सब्सक्राइब आनंदानुभुति आत्मा का विश्य है तो देखिए कभिकभी मंदिरों ने जाते हैं मक्रम करें मंधिर में हुए इंद्रियाक फिस्फान के आंपर आपहे हैं एंद्रे के करदें पर century उस्सेरिपरें इंद्रियान इन आओlu पिर ऑलकर मन सक्थ भीगें है आगा क्तिल से परेंस से बारियों से मन आगा सूपर गुठी गुद्धी से अन्ना चुनिकार ने फुट्थ कर दो परारा इनका महोथ सम्हें ऐसी जगह जा करके गंटे दो घंटे करके वहां का पोजन प्रसांदे करके लिए अत्मा में खुशी आत्माने आनंद आत्मा अनंद कहते हैं और आत्मानंद का जो विश्रे होड़ता है वो भी आख्या करके बताने कठीन होता है केवल उसको आत्म में याप से नितरख सकते हैं मन तक भी नहीं उतार सकते हैं हिंद्रियों में उतारना तो धूर की बात रही सरीर तक उसको उतारना तो संधवी नहीं है पर आत्मा में ऐक अनद में कभी आपकांब बैट करके मेर साहर का भाठंग कर लीजिए तो आप देखिए अकेले मेर सागर पाथ कीजिए अकेले नीजे नाम का चाहब कीजिए इक अनुमका आप को मिलےका और खुक्त मेर सागर पार्ट कर दम में तो आपक दा नहीं वह आप हो मिला इंद्रियों का सुम बताया जा सकता है आत्मा का आननद वो बता aja नहीं заб आत्मान भूबवद हम्या नहीं रही ती आनन दा इसलिए अंदा के हमारे सास्त्रकार survivaliqu कि ये ंनंदने मैं तो शट्य ऐसा जोटों का जंद है ऐसे ही जी इन के साथ चोड़ने का वosphrs अपना जानती है आनंद के साथ जूड़ने का जो अन्भव है वो भी आतना ही जानती है अपना पता लगता है ओओ धर्म का आनंदा सुन्दा साथ के संभ्योग का आनंदा कभी कभी आप सोवायात्रा में निक्टिये यूँकि बड़ी-बड़ी कारेकरम होते हैं तो बड़ी जंडा लेकर के चलिए बेनर लेकर के आप चुनिए तो भूम का आने का आनंदा मिलता है और सरीर में ठ्यकवर्ट का आनंगा भी नहीं होता सरीर ठकता भी नहीं है मेले में जूलुस में बहुत लंबे अप चल जाते ही नोट कर आते हैं तो एक अत्मिक कुशी है फिर कोई कैसा लगा आप बता नहीं सकते हैं तो आनंदा आया थो आया अपको है अंदर हमारे समग्जें प्रश्चुत की है कई सुखान होती है न और इंद्रिया का भिशय उस पर दिल्वन होने चर्चा दी है कि इने इंद्रियों ने को मैं क्या कौन यह तो और ही को काया इंद्रिया में शुख तो मिल रहा है पर पर असके बार बार जाना ऐसे वार ठीक नहीं है कि यह बहुतिक सुख है, जगत का सुख है उसमें कितने दिन बने रहेंगे, जो जगत के सुख में बने रहेंगे दो बंदिर में आ सकते, देखने वाँ तो गर्मी लगेगी, पंगे की MICHAEL नहीं होगी, रूम में रहेंगे तो फिर दुए तो दूहां अध़ने पाणी स मंदिर जाने से यह सब जिलना पड़ता है घर का सुभा मिनेगाई नहीं जो घर के सुभ के हाथ ही हो गए है तो तिर्दों में जाई नहीं सकते तिर्दय आत्रा के लिए कोई निकले तो पहले से सोचे कि कुछ दुक आये तो जहें रेंगे पर राजी को पाएंगे राजी को पाने में बीच में कुछ न कुछ परिख्षाएं तो हमारी होती है न उन परिख्षा उसमें से हम गुजरेंगे और गंतव्य में जाकर के पहुंचेंगे अपने लक्ष को हासिब करके रहेंगे तो ऐसे अनुभव प्राणिनाजी महराज और आनंद का वी में अद्यात और घंपंड़ी और लिश्कार्ण और की विशिस्ता कि कि अपने काल्श का राद कारया ज्मित पुर्खते हैं तो उसका एक निराला आंद जीन में अनूबत होता है तो कल आपनों ने जो गुरुजी की दिधी के अवसर तब से प्रकरन गाए गए मेरे धरीधाम के दुलाह में करन सकी पेचान सो रोम में याद करकर जो मारे हेत के पाड़ देखे तो ऐसे ऐसे प्रकरनों का जब पाड़ होता है तो संसार को समझने का जीवन को समझने का जीवन का मिल्या समझने का मिल जाता है तो यह चवठा प्रकरन है श्रीधी के देखेमरे जंपाए अंगेरे जालाओ बली बली बाद्यों विश्विस्ता इस सरीर में एक अगनी जल रही है कि एक अगनी जल रही है कि करव पी शुका होगने कि लियर मन पढ़ आता है لिसपरहताया कार्ब करणने में पूंन करता है कोई भी कर्म करें थो पर खनुमने में पयाद्जिय थे भूख लगते हैं पर खाते खाते जियाता खाते हैं कभी-कभी साधी व्यामें ऐसा होता है ना भिराइटी वहां पर रहते हैं साधी व्यामें तो तचासों बेंजन मंदिरों में तो सिमित बेंजन करना पड़ता है एक सब्जी होगी या दो सब्जी होगी दाल है या चाओ है रवटी है इसी में मंदिर में बहुत ज्यादा होता नहीं होगा प्रसाद के रूप में उस्लम पाते हैं इसलिए वो तो सही सही रहता है पर आल सादी द्धी उुटलों प्रसाद कब द ότι कभे कंडरल नहीं एक और इस लिए और मoga पर फूट गये तो क्या होता है इस ज्यादा का शाने से पर क्या होगा करेद तकलिक पाने लगेगा पत्लिक सब्र emotप Okay है यह परिशान हो जाती है तो दएक कर्णाने का कर्मा अपने की आ है अर का फ्लit आ है न दर्दा पर फिर आप दोमां की कर्मा खाते हूँ just तो कर्मा का जो फल सामने आता है न तो वो बड़ा दुगदाई होता है बड़ा परिशान आपको करने को होता है इसलिए केमरे जंपा इस अंकर में द्वारा जो एक जुवाला फल वोगने का एक समय जबाता है और दूसरी बात है कि कभी कभी जीवन में जो इंद्रियां इंद्रियों में एक ज़ुवाला निकलती है यह चाहोतेरे यह प्रकार से भी एक संसार की एक ज्वाला वहां भी धदकने रखती है तो स्रीजी महाराज कहते हैं किस प्रकार से भाहिंकर ज्वाला हमारे मन में आ जाए त्रिश्णा रुपी ज्वाला इक्षा रूपी जोला िच्छा Natoo लूब जबादर दधकने मीं आग ज्यादा ज्वाला के लूप में दधकने लगे तो पानी डालना होता है जसको फुर्षा देना होता है आप जल रही है में उसको और उसको जलने का मुका नहीं देना चाहिए अंधर ही अंदर एंदर जु करने के लिए कोशिश करो कम करो इसको ठंडा करो तो सितल कैसे करें बली बली बाद यो विशविस्ता ये विशे रूपी विश का विस्ता तो बार बार बढ़ता ही जा रहा है और चाहिए और अधिक ऐसा करके जो चाहा है वो कभी बिटी नहीं है जीवसु रजुलम की लोग फरी फरी इस इस जीव के सिर में बढ़ करके बड़ा बारी चुलुम कर दिया है इस प्रकास इस चाहने इस तिंताने इस त्रिष्णाने उंको परिशान कर दिया है हठियों हरामी अंक इंद्री विकार और इंद्रियों को स्रीजी ने हरामी करके ये तो गाली का सब्दा है किसी को थोड़ी सी गाली देते हैं तो नाजीज के लूप में ठीक नहीं है ऐसा पता बड़ता है पीटे-पीटे समझा से कभी होता नहीं आप देखिए आपके सुबार में किसी को डांटने की प्रप्रिंती नहीं है पर कभी-कभी घर में बच्चे नहीं सुनते हैं थोड़ा सा उस्सा प्रकट करना पड़ता है उनको सुधार में के लिए उनको सही दिशा देने के लिए घर के कर्मचारी भी कभी-कभी होते हैं आपका सुलाव सरल है, मिलन सार है, सबका हिद आप चाहते हैं पर हैं तो आपको थोड़ा सा आटेटी सेरी सही घुस्सा करना पड़ता है उनको सुधार में के लिए उनको सही दिशा देने के लिए तो श्रीप्रा तो थोड़ा सा तो आपका टुआ क्या बोलेंगे कुछ उचारन करेंगे, कुछ गालिया भी देंगे, कुछ अप्सभदा का भी प्रयूट किया ताकि उनको सुधारा जाया तो श्री प्राणे मैं से महराज में कहीं कहीं जैसे हरामी कहने कहने से बहुत बड़े काली वजाती है तो बड़े हरामी आथमीं वैसे किसी को बूल दिया जा इंद्रियों भी अपनी इंद्रियों को हम भी अपने इंद्रियों को इस तरह से डाट सकते हैं एंद्रियों को विच्छ सुदावनेन लिए फंस अंदर है वेलू को स iron की इसे जाता है अपने आपको सुदाबना आए तो अपने ही अंदर की बासा अपने उपर प्रयोग किया जाता है कि एक ऐसे इंद्रिया और इंद्रियों की सोच में बीकार है और इंद्रियों के इंद्रिया करते हैं इसमें तो बिकार है जो से पूरा देखने के लिए और थोड़ी ताजगी लाने के लिए आग दोना बहुत जरूरी है तो हर इंद्रियों में इस प्रकार की जो क्रियाएं करती है इंद्रियां उनका परिडाम विकार के लुपे दुपन्न होता है तो ये को क्या है बाईय विकार है जिब को धोया जाता है साथ की आ जाता है एक सोच में विकार आजाना, इंद्रियों की सोच में भी विकार आजाते हैं उनको केवल धर्म के ज्यान से, गुरु के ज्यान से, प्रवचनों से, समझदारी से उनको दूर किया जा सकता है, उनको दोया जा सकता है, उनको निर्मल बनाया जा सकता है दुसरे जी महाराज करते हैं इन इंद्रियों के अठ पुर्वक बल पुर्वक जो संसारे नहसितने की आधत है उनको भी कैसे करके हम सांप करें जहां पजालाओ हवे उटती वो मंगती इस शरीर से ज्वालाएं निकल रही है जैसे आग जहां वर जलती है तो उसकी ज्वाला दास तो छूने के लिए उचे उचे तक से लिए जाती है ऐसे यह हमारे अंगों में भी एका शिहां पर भी रहा की बात पी चल रही है क्योंकि सुंदर साथ अधैपुर का यह प्रसंग है सुंदर साथ बुगल सेदा ने वांगेर रखा है सुंदर साथ खश्क पागए है तो ऐसे समय में एक भिहरूपी अगनी क्या होगा कैसे होगा कैसे जिन्दा रहेंगे वरिवार को कैसे बचाएंगे धर्व सस्कृति और परंपरां को कैसे बचाएंगे इस तरह से भी उनके मन में क्या है कि यह विरहा विरहाकनी की ज्वाला भी धतक नहीं सुखा सितल अं अंगनाने चावा घे रमी आपकरसंद देजिए के कि पावान गन करके शुख वर्साइए सित्तवता वर्साइए और अंति वर्साईए अंगने इंद्रियों में सांति या जायए कि कुई असांति की गड़ी में कोई शुखी नहीं हो सकता है आप असांत हैं आपके सामने एक ठाली बोजर लागर के रखते तो आपको सुखान दो हो गाई है अब कहेंगे अटावा का यह खाने का समय थोड़ा ही है क्योंकि मन असान्त है असान्त मन है तो कोई लागर के आपको अच्छे-चे कपड़े ले गहने डाल दें आपके सामने सुन्दा सुन्दा सीधे मन में साथी आजाएंगे सितला बत भर दभी जिया हमने तो पुझी ये वह जां दरके मंन में सब गुति आजाएंग Спुरकर्दी आते दहें क्योंकि सबस्पार्टेजिकृक सब्सक्राइब कि नेक्टिव थीडिग으 सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब प्रशिड में कर देखी जीवन में भी सोच में वी विचार में चिंतन में भी एक सकाराफमक सोच नगाराफमक सोच इस तरह दो म्रकार शोच है तो ये तो चलते रहता है तो स्रीजी महराज करते हैं ज्यादा सकारात्मक सोच आजा है दानी सुन करके गई तो सोच में सकारात्मक मिचा आजा है आख लगाए यात्रा में आ तो रहें उह सब्सक्राइन क्या होगा कुछ आधलीप पायने वेगा सब्सक्राइब करने के लिए और नकारापनक सोच आजाए क्या होगा कैसे होगा जब वहाई जास में चलते हैं एक तम आकास में उड़ता है तक सब्सक्राइब करें तो नकारापनक सोच भर ती लेगा नो गभरा जाता है तो ठोड़ा कई कई वह्यदर कणा होने से लृटाज किनता है भुटा उसको मेया डर सताता है राजी मेरे साथ है ऐसा कोई सोच करके चलेगा तो मन में ़मगद्धी नहीं आएगी तो मन में स Mutta D yang तो हमसे कोई गुराता न हो जाए क्योंकि सरीर आपने दिया इंद्रियां आपने दिए तो कभी हो सकता है कि इस सरीर से निकृष्ट करने हो जाए हम तो उतकृष्ट करें जहां में जाए उतकृष्ट से उतकृष्ट करते हम जले निम्नकार्मा नियक्र मं निनडितकारमा कंसी का अधाने काक्रमा бегती है ऐसे कर्म मेरे सरीर से नहों करहें सबकरम करते रहें और स्ठा स्था सेवा में लगे रहें करने सोनने कि गुनपकलिक्री इवलीश में सेतान के उमिफनी एसेाना लुए कुम सेतान की सेथान धाने लुएं तो उसका वास्तर हैं हमारे में यही कहा जाता है कि असूर असूर की लड़ाई है ऐसे करके हमारे वागोत में और अपने साथ भी अन्याय हो जाता है इसलिए सूर Спर्एपृति ने हम से का और ले हैं तो यह कि इपिनिस मन वे शूर ना जाए गुण इंद्रियां के seem का सॉचन यह सब शहर के बस में भुआ जाए고 नंगे कि अज क्यों नहीं आए यह प्रसाथ क्यों नहीं लिया उस तरफ पर चाहिए तमगुन दूस्रों को सताने के दिये नहीं घूष्चा करने के लिए अपने आप को सुधारने के लिए रजबुन है तो राचि आपस जाहरा है तो स्वाच्छा कपड़े पहिन करके जाएंगे तो एकदम हम एकाग्र होकर के ब्रेटनेंगे चल चलता नहीं दिखाएंगे तो यह इविलिस के बस में इंद्रियों को जाने नहीं देना है यह राज्य के अधिमस्त करना अंगना अंग अधापर अधिकार इन अंगना उन्हें अंगना उन्हें सावास करने के लिए राज्य ने शरीर दिया तो आच्टा दिया इसी सरीर से भक्ति हुई इसी सरीर से से श्रीवां कर दोए हैं इसी सरीर से क्वसांद पड़ ए इसी सरीर से सुन्दर साथ की सेवा कर रहा है रात्व सरीर को सरीर से केवल अउववण हो तो गुरारी आही हो तो धिकार है सरी पर इसको दिखार में बनाना है इसको धन्य धन्य बनाना है और तो अपने में प्रकत करने के लिए प्रयास्त करें तो यह हम सुन्दर्शाथ होते हैं इसे लिए जाहरी आता को ना लेखर के बातुनी आता जैराइरी आता अंदुरुनी आता जो है उसकों स्विकार करके चले पर यहने बचने देदे फिटकार यह दे हमने वो भूंदारने वो स्वतकुण नहीं जगाया या निर्गुण भाव नहीं जगाया मैं आता इंद्रिय श्यृ नहीं है स्वतकर माकर सब्सक्राइबं तो यहां सब्सक्राइब यहां तो श्यृता है जरी काथया आध fabrics श्यृताम है में सिवा नहीं सुमिरन नहीं कुछ नहीं से करके पस्तावा जाए उस समया फिट्कार अपने आपको दिखाया में लगने अएसी इस्तिदियम में नहीं धन्य है जब तक सरीर साथ वह दे रहा है बहुत नहीं जना तो तो हम वह लुटाई दंध्य है आपको धन्य कहने का और शर्मिले अब अंधिन चोपाइब केते हैं मैंने माएमें जोपे जारे जो ये जब अंदरुनी उर्थ को किराय से इरदय से अनुभफ और खेंने एक ज्राद का आ भाल-जोफ पढ़ने से लिफ एक आन抉भब का आप्पनाप्स एक जो कैनूबफने लिफ फ ace जीमत का हर्ष्य क्या है जब अब अच्छी तरह उसको समझते हैं प्यारे धीदा अतार उनी इतना तसका उस समय ब्रह्मा आत्मों को ऐसे लगता है कि आज तक का समया विराफ्थक क्यों गया अब आगे तरस्माइशा और आकर से पैचान होने के पूरका उसकी रहत sterkt है ने Is야 कि इस तरह से कभी-कभी शखिऊगे क्यों नहीं हुए आपने जाहिरती क्योंने हुई तो कब लगता है जरी से समय से क्यों हो गया नहीं होना चाहिए शुक। कलगल महामत एंपर कंध जी वहां मत नुन सखियों के समोर का जो भी दराव पुका रहें अपना साथ करते हुए उन समय की इच्छा और समय के हुए प्राडाजी राजीसे मुकार करता हुए एवास आरे दोस अंगनाव नाधार है आधार धनी आपनी अंगनाव को दोसी मत पनाए निर्दोस करके उतों चोड़ दीजें आप देखिये कभी कभी कोई केस होता है पोट केचरी जाना पड़ता है पुलिस के पास जाना पड़ता है वहां पर बयान बाजी होती है साक्षी देने वाले लोग पहुंचते हैं विटनेस देने के लिए और आपको निर्दोस सावित करके छोड़ दिया जाए वहां से तो कितनी खुशी होती आपको कि यह बैटे निर्दोस है ऐसे इस पे आरोप लगा तो सारुपन ऐसे यह हुआ आपको बैटे बिल्कुल निर्दोस है तो एक दम कुश्मता के साथ आप गार्लोंड करके आए और वहां जो जाज बैटा हुआ है कहिए दोशी है कल्पीट है ऐसा करके कोई कह दे तो कितना जीवन भर उसका दुख होता है ऐसे हम इस जगत में आये हैं और राजी हम को कहे मिर्दोस और कितनी अच्छी वाफ है एंड मेरा अपने दुखिए निया में वहीं तर आपने दुख मोंग करते हैं तो कहीं राजी दोसी नहीं को सालिवन करना इस तेरा भीत अरब कर ड़ता में हैं कि अपनी अंगनों को आप निर्धोसी इस प्रकरन का सार है रहस्य है जो आप लोग नित्य प्रती चर्शा के लादियों से सुनते हैं और हम लोग का रिक्रम चली रहा है गुरुजी की दिथी चारीश सुन्य दिथी भी अच्छी तरह से हो गई क्योंकि आज क्या होगा कैसी होगा इनने सुनतर साथ आएंगे और मंगादान के परिदी ऐसी है हम लोग ने कोशिस तो किये कि बिना भीगे एक तार से दूसरे घर सले जाएं फिर भी ज्यादा वर साथ होगी और ज्यादा संख्या में संदर्शाथ रहेंगे तो कुछ न कुछ परिशानिया होती है पर राची इने क्रिपा करके गुरु महराज की असिंग क्रिपा की सब अच्छी तर हो गया इतने आरती से इतने संदर्शाथ ने आरती के समय में इतनी वीड कहां से आती है मोगनों बता नहीं लगता है पर जब आरती सजती है आरती उतरती है तो इसा लगता है कि इतने संदर्शाथ कहां से आई तो सब आते हैं सब आरती करते हैं सब तुसाथ सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह सबसे पूरा कर लेंगे यह सारा कारेक्रम, यह चालना है 26 सारिकार्म कारेक्रम होगा nya सुबह नुए नुए ही होाँ नुए निशसे ग्यारा वजह पूरा करतेंगे war already पूरा करता हैंगे, क्योंकि उसीन लों को दिल की आत羅रोत करनी है, तो यह सब चीजें आपके सामने हैं, जो फल सामने आया है, उसको चखिए, हसबान कीजिए, स्वाद देजिए, और जीवन को स्वादिष्ट बनाइए, इन्ही सब्दों के साथ आप जो धंडारे की से वहाँ ही है, परमधापासि दिन दयाव अगरवाल सिलिगुडी, उनकी ओजेना चीजें दर्मधात भॉन कीजिए, जो त गतला है, ऐने लोगताविया, सीप्रण सामने देटी है, और साथ के से लिसकरतों के स्वादों की लर्ए कल दों की मंतलिस्टादे, ने स्वादी केुए, उनकी मंतल दे better Reda है टेटी बोलो सुद्ध गुरु माराज गी, स्क्री म्राण नात प्यारेगी, सर्व सुन्दर साथ की, माहे में माहे में जोपे ज्यारे जोईये, क्यारे दिना तारुनी तनत चकार, कलकली महामती कहे हो गंत जी, बेवा अश्यारे दोस अंग नावना धार, बोस्री प्राण नात प्यारेगी, स्रे धाम के धनी के प्रणा। या तुम हो तैसी की जियों में, अरज करूं दिल पीवे जी, हम जैसी तुम जिनकर मेरा तलब तजप जाए जीवे जी, जिवरा तो जीवे नहीं, क्यों मिते दिले की प्यास जी, तुम बिना मैं किन सो कहूं प्या, तुम हो मेरे आस जी, आस भी जानी तो करो, प्या जो कोई दूसरा हो जी, सभीत पियाती सामरत बिन रहन जात रोई रोई जी, जनम हम दे जो हम होते, प्यास तुम देते की जी, जब तुम आपर दिखाओगे तुम देना मत दे, ये पुकार प्यास तुम दे की, आपर भी लेकरो तुम देने जी, जिज जीना कबर दुरी जीयों में, अलज करों तुम देने जी, टेदी के लेज में तुम कर पिया आड़े बाई अंकलाये थी, सुखारे अंतरा लेकार के दुखा लीजिये कांधर लागाएदी कांधर लागाएदी कांधर लागाएदी ठिस्वा पिया की दिये हास बिलास दिये बार लेका इश्री की द्रावती पिया राभु कदम के पास दी तुम लहाएदु लही की पिया और अजानों बात दी इश्रक सुम्सी राकरों दनी सभां को साथ शात दी सदा सुप्रता दाख दरी में कांधा हो इन बात दी आती दुगल श्रूप परवरी आमना परी परी जात दी सदा सुप्रता दाख दरी में कांधा हो इन बात दी आती दुगल की शोर परवरी आमना परी परी जात दी पिया तुमा बोत ऐसे की दियों में अर्ज़ करों मेरे पियों दी हम जैसे तुमा जीन करों मेरा तलम तलम अजाई जी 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 क्रिश्यत नई अलायम की स्री जी जानंद स्वामी की स्री प्राणनात प्यारे की दीनों पुरिडाम की पुर्जी मंगदाजी माराज की बंगल आम की समस्त सुन्दर साथ की आज के आनंत की प्रणात हाल हाम कता है झाल झाल झाल